पुरान कालस्य राजाह हरिताह पुर्वं हरिताह नाम कष्चन महा संगीत प्रेनी राजा आसीत सह सम्य गायतीस्मा तस्य आस्थानी अनेके विद्वाम सह आसन राजा तेभ्यह उत्तम प्रोच्चाहम यच्छन तान पोशितवान तथापी कोपी हरितसं आतिशेतुं शक्तहन अभवत हरिताह स्वगानेन नारदस्य प्रशंसापात्रम जातह आसीत सरस्वती ब्रह्मा इत्यादीनाम पुरतह गीत्वा तेशाम अपी आशीर्वादं प्राप्तवान आसीत्सह तस्यकीर्तिही वैकुंठपरियंतं गदा आसीत्स्य प्राप्तवान कदाचित महा विष्णुहू एव तम आहूतवान गानात्त्स्य मधुरगानम शृत्वा विष्णुहू आत्म विस्पृत्या निग्राम प्राप्तवान कदाचित संगीतस्य मुलपुरुशस्य परमेश्वरस्य गानम श्रोतुम अवकाशह लब्धह हरितसा शिवह चंकराभरन रागस्य आलापनम कृतवान तस्यरागस्या गानस्य विषये शिवेन अभिप्रायह यदापृुष्टह तदा रागह स्वरह च सम्यक अस्ति भावह सम्यक नास्ति इति उक्तवान हरिताह शंकराभरन रागह प्रशांतत्चित्तेन अलापनियह किन्तु गानसंदर्भे शिवह शांतह न आसित रागाला पनसंदर्भे हरितस संगीत सामर्थयम कीद्रशं स्यात इती चिंतयता शिवेन दोशह कृतह आसी हरितसह अप्रियेन विमर्षेन कुपितह शिवह तृतियम नेत्रम उद्घाटितवार शिवस्य तृतियनेत्रेन सामान्यतह सर्वे भस्मी भवंती तद्नात्वा अपी हरिताह निर्भीतह एव उक्तवार महादेव दोशह सर्वदाद दोशह एव अहम भस्मी भवामी चेदपी दोशह तु तथाइव तिष्ठती एव इदी एवं परमेश्वरस्य परीक्षायाम उत्तीरणह हरिताह प्रसिद्ध गायकह विमर्षकह धैर्यशालीच इती कीर्तिम प्राप्तवान एतस्य सामर्थ्यं दृष्ट्वा परमेश्वरह अपूर्वं वरंधत्तवान तस्य वरस्य कारनतह एव हरिताह देवेंद्रम अपी बध्धवंतं अंधकासुर नामानं राक्षसाग्रेसरं मारैतुं समर्थह अभवत